सभी साथियों को नमस्कार। दोस्तों, आज एक बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे पर हम लोग बात करने जा रहे हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, जिसके बारे में बच्चों ने बहुत सारे कमेंट किए हैं और उसका कंफ्यूजन शायद किसी ने अभी तक दूर किया नहीं है, ठीक है। लेकिन मैं आपकी सेवा में हाजिर हूं। मैंने आपको कहा भी है कि कमेंट सेक्शन में आप बता दीजिए जो भी आपकी क्वेरीज हैं, उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। तो एकदम क्लियर करके और फिर मैं ये वीडियो लेकर आया हूं। नियमों में अभी अभी हाल फिलहाल ही कुछ चेंजेस किए गए हैं, ठीक है। और सबसे बड़ा जो चेंज किया गया है वो है एज को लेके। कई बार क्या होता है कि हम जैसे तैयारी कर रहे हैं, लेकिन हमारी मान लीजिए एज क्राइटेरिया में हम फुलफिल ही नहीं कर पाते हैं, हम एलिजिबल ही नहीं है। अब हमने तैयारी कर दी, लास्ट में जाके हमें दुख पहुंचे। और ये चेंजेस जो करना है ये होता है रजिस्ट्रार के हाथ में, ठीक है। तो अभी क्या चेंज किया है, मैक्सिमम एज कितनी रखी है, किन किन के पास ऑप्शन है, कौन कौन इसका फॉर्म नहीं भर सकता है, या आप चेक कर लीजिएगा। अभी मेरा वीडियो देखने के बाद जो है आप कैलकुलेट कर लीजिएगा, ठीक है। तो हम लोग बात करते हैं कि ये चेंजेस जो है वो किस तरीके से किए गए हैं। तो देखो, सबसे पहले चेंज करने का जो अधिकार होता है वो होता है रजिस्ट्रार महोदय के पास, और रजिस्ट्रार जो है वो है अभी अर्चना सिंह जी, ठीक है। ये सीनियर आईएएस होते हैं। इन्होंने क्या चेंज किया है, देखो मैं आपको दोनों बता देता हूं। वर्तमान प्रावधान यानी कि जो अभी चल रहा है वो क्या है, संशोधित प्रावधान यानी इसमें जो अमेंडमेंट किया गया है वो क्या किया गया है। यह आदेश है 24/7/2024 का, ठीक है, यानी जुलाई महीने का आदेश है ये, ठीक है। मैंने इसकी पीडीएफ वैसे तो टेलीग्राम ग्रुप पर डाल दी थी जो कि AL Classes के नाम से है, लेकिन कई बच्चों ने नहीं देखी और बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं उसको लेकर। कई कह रहे हैं सर हम दुखी हैं, हमें प्लीज एक बार क्लियर कर दीजिए, 40 प्लस वाले भी हैं, तो सारी चीजों पर हम लोग बात कर लेते हैं। देखो, एज को लेकर इन्होंने ये कहा है, पहले जो प्रावधान था 20/3/2018 यानी 2019 में जो वैकेंसी आई थी उससे पहले जो प्रावधान था वो ये था कि जिस वर्ष में भर्ती की जाएगी उस वर्ष में आवेदक आवेदन पत्र प्रस्तुत करने के अंतिम दिनांक को, यानी जिस डेट को आप फॉर्म फिल कर रहे हो उस समय तक आप 18 साल की एज पूरी कर चुके हो और 33 वर्ष का नहीं हुआ हो, ऐसा दिया हुआ था उसमें, ठीक है। और अभी जो अमेंडमेंट किया है वो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। अभी अमेंडमेंट करके और ये कर दिया कि जिस वर्ष में भर्ती की जाएगी उस वर्ष में आवेदक 1 जनवरी को 21 वर्ष की आयु प्राप्त कर चुका हो और 40 से ज्यादा नहीं हुआ हो। यानी अगर 2024 में भर्ती आती है तो इस वर्ष की 1 जनवरी 2024 को आपकी एज जो है वो 21 इयर्स कंप्लीट कर ली होनी चाहिए। देखो, पिछली बार जो नोटिफिकेशन आया था उसमें ये चीज नहीं थी, उसमें 18 साल ही थी, लेकिन अभी इन्होंने अमेंडमेंट, ये जो इतना डिले हुआ इसके बाद इन्होंने अमेंडमेंट करके इसको 21 से 40 कर दिया, यानी अब 21 से 40 वाला जो है वो भर सकता है। अब आपका एक डाउट और रहता है कि सर हम जो है वो रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, तो क्या हमें जो एक्स्ट्रा एज का बेनिफिट है वो मिलेगा? तो मैं आपको बता देता हूं वो मिलेगा।
ठीक है? जिस एज कैटेगरी में आप बिलोंग करते हो उसमें आपको ये बेनिफिट दिया जाएगा, ठीक है? और और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। <clears throat> एक बहुत बड़ा अमेंडमेंट और कर दिया कि प्रतीक्षा सूची, देखो हाईकोर्ट वाले जो है ना वो वेटिंग लिस्ट को लेकर बहुत बार जो है परेशान रहे हैं। पहले प्रतीक्षा सूची बनाते समय भी आरक्षण के नियमों की पालना की जाएगी, अब इन्होंने विलोपित कर दिया, मतलब ये खत्म कर दिया कि वेटिंग लिस्ट जो है वो इसकी नहीं आएगी। जो एक बार फाइनल सिलेक्शन हो गया वो हो गया, उसके बाद वेटिंग का कोई प्रावधान नहीं रखा। बाकी रिजर्वेशन जो है वो गवर्नमेंट के हिसाब से भाई राज्य सरकार द्वारा समय समय पर जो आरक्षण है वो स्वतः ही इस पर प्रभावी होंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट थी। अगर आपकी एज 18, 19, 20 है तो आप सीईटी पर फोकस कीजिए। इस वैकेंसी के लिए फिर आप अगले बार जब भी ये आए तब आप एलिजिबल होंगे, ठीक है। इसके मोस्ट ऑफ चांसेज ये हैं कि ये इसी साल आ जाएगी, इस महीने में या नेक्स्ट महीने में, ठीक है। और जब फॉर्म फिल होंगे तो उसकी एक जनवरी को आपकी एज 21 साल होनी चाहिए थी। कई बच्चे ऐसे हैं, मुझे वास्तव में दुख है कि आप तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन इसमें आप और हम कुछ नहीं कर सकते। ये रजिस्ट्रार महोदय का आदेश है जिसे हमें मानना पड़ेगा, ये स्वतः अपने आप पर लागू हो गया, ठीक है। जो इनकी उम्र 21 साल हो चुकी है या जिनको ऐसा लगता है कि हमारी एज जो है वो हम 40 के आसपास पहुंच चुके हैं और हमारे पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, तो ये सिंगल पेपर से होने वाली भर्ती है, ना कोई टाइपिंग टेस्ट है, ना कोई इंटरव्यू है, ना कुछ और है। आप अगर 40 के भी हो चुके हो या एक आधा साल कम है या साल छह महीने कम है तो आप इस फॉर्म को जो है वो फिल कर सकते हो और एक पेपर देके, ना कोई सीईटी का झंझट है, सीईटी का भी इसमें कोई लोड नहीं है, तो आप इसको देकर और नौकरी ले सकते हो, ठीक है। इस साल में इसकी नौकरी मिलने के पूरे पूरे चांसेस हैं। आपको पता होगा पेपर जो है वो आपका नवंबर में है और इसके लिए हमने कंप्लीट कोर्स इसका लॉन्च किया हुआ है जिसमें आपके सात सब्जेक्ट हैं, वो सातों के सातों आपके कवर हैं। इसके अलावा बैंकिंग असिस्टेंट की टेस्ट सीरीज जो है वो आपकी अवेलेबल है। तीस टेस्ट जो है वो इसमें है, तीसों के तीसों टेस्ट जो है वो अपलोड किए जा चुके हैं। अब जो है आपको पंद्रह अगस्त तक, पंद्रह अगस्त तक मैनेजर की टेस्ट सीरीज और मिल जाएगी, पंद्रह अगस्त तक मिल जाएगी। आज तेरह अगस्त हो चुकी है, कल या परसों में मैनेजर की टेस्ट सीरीज जो है वो आपको मिल जाएगी। कहां मिलेगी? तो भाई AL Classes, हमारा जो जिस नाम से आपको यूट्यूब चैनल मिल रहा है उसी नाम से आपको ऐप भी मिलेगा, इसी नाम से टेलीग्राम चैनल भी है, ठीक है। तो यहां जाकर आप देख सकते हैं, इसमें अलग-अलग कैटेगरी वाइज कोर्सेज हैं। rajasthan जो जीके है उसके 99 में लगभग आठ चार हजार क्वेश्चंस जो हैं वो अवेलेबल हैं, ठीक है। कोऑपरेटिव एक्ट जो है, जो थोड़ा मुश्किल रहता है, वो भी आपको अवेलेबल है, इसमें 99 में ही अवेलेबल है, फीस हमने बढ़ाई नहीं है। तो आप ये जाके देख सकते हैं। और अगर आपकी कोई क्वेरी हो, आप पूछना चाहते हो तो आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं।
कॉल आप सही समय पर कीजिएगा, बच्चे इतने ज़्यादा हैं कि वो कॉल जो है वो किसी भी समय कर देते हैं। सुबह छह बजे कॉल कर देते हैं, रात को दस बजे कॉल कर देते हैं। तो थोड़ा सा एक निवेदन मेरा ये है आपसे, क्योंकि दिन भर कॉल आते रहते हैं, कभी वेस्ट भी हो तो आप दोबारा लगा सकते हैं। कॉल जो है आप एक तय समय सीमा पर करें, जैसे शाम को सात आठ बजे तक कर लिया, इसके बाद आप कोशिश करें कि कॉल ना करें, ठीक है ना? फिर थोड़ी हमें भी तकलीफ होती है। बाकी आप कभी भी फोन करें, इस पर कोई दिक्कत नहीं है। मेरे से भी अगर बात करनी हो आपको तो आप इस फोन पर कॉल कर सकते हैं, ठीक है? ये कोर्सेज हैं, बहुत सस्ती दरों पर जो है वो अवेलेबल है, आप चेक कर सकते हैं। और एज का मैंने आपको क्राइटेरिया बता दिया है। बाकी जो भी अपडेट आएगी हम उस पर आगे चर्चा करते रहेंगे, ठीक है? तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much.